गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आप सब कैसे हो? I hope आप अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। तो चलिए आज हम लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे। सब्जेक्ट पहले आप लोग इंग्लिश में ए लिखना स्टार्ट करेंगे। तो सब अपने अपनी कॉपीज निकाल लो और आज हम लोग ए लिखना सीखेंगे। तो देखो, पहले ये फोर लाइंस की कॉपी होती है। इसको क्या, कौन सी कॉपी बोलते हैं? इंग्लिश की कॉपी। कौन सी कॉपी? इंग्लिश की कॉपी। इंग्लिश की कॉपी निकालोगे और अपनी पेंसिल पास में रखोगे और लिखना मैम के साथ साथ ही स्टार्ट करोगे। पहले हम लोग ये जो रेड लाइन दिख रहा है, वहाँ से एक लाइन हम लोग नीचे की ओर खींचेंगे मिडिल की तरफ़। पूरे ये फोर लाइन में यहाँ तक नहीं लाना है, मिडिल तक। और फिर इसको उसी के लेवल में यहाँ तक लाना है और फिर बीच में ऐसे कर देना है। ये हो गया आपका ए। क्या हो गया? ए। फिर से देखो, ये एक लाइन ऊपर से नीचे की ओर और ये ऊपर से नीचे की ओर, मिडिल में एक ऐसे कर देना है। ये हो गया आपका A, A for apple. Again ऊपर से नीचे की ओर, ये भी ऊपर से नीचे की ओर, मिडिल में एक और लाइन कर देना है, it's a. Again ऊपर से नीचे की ओर और मिडिल में एक, it's A. A for apple, A for apple. फिर से देखोगे एक बार और, ऊपर से नीचे की ओर और उसी के लेवल में और मिडिल में एक आपको ऐसे कर लाइन दे देना है, it's a. ऊपर से नीचे की ओर, मिडिल में ए। ये क्या हो गया? ए, ए फॉर एप्पल। जैसे जैसे लिखा है उसी के नीचे नीचे आप लोग लिखोगे, इससे आपकी हैंडराइटिंग भी सुंदर होंगी और देखने में भी खूबसूरत लगेगा। ये क्या हो गया? ए, ए फॉर एप्पल। इस तरह से आपको हर एक लाइन में डॉट दे देना है। अगर आपको नहीं आता होगा, आपके घर में जो बड़े होंगे, मम्मी पापा दीदी, जो उनसे ये डॉट आप दिला लोगे और उसी के आप ऊपर आप लिखना शुरू करोगे। इससे आपकी सीधी सीधी लाइनें से ए लिखना स्टार्ट हो जाएगा और देखने में भी कॉपी में ये खूबसूरत लगेगी। ये आपका होमवर्क हो गया। लेस पहले आप दूसरी कॉपी निकालोगे और हम लोग अब मैथ्स स्टार्ट करेंगे। मैथ्स की कॉपी निकालोगे।
ये फोर लाइन देखो, ऐसे कॉपीज जो बॉक्स बॉक्स बना हुआ है, इसको हम लोग कौन सी कॉपी बोलते हैं? मैथ्स की कॉपी। कौन सी कॉपी? मैथ्स की कॉपी। मैथ्स की कॉपी निकालोगे और आज हम लोग वन लिखना स्टार्ट करेंगे। मैम एक प्रैक्टिस कर रही थी तो देख भी सकते हो, पर आज आपको मैं लिख के भी दिखाऊंगी। पहले बॉक्स में एक लंबी सी लाइन खींचोगे, ऊपर छोटा सा एक टेल निकाल दोगे और नीचे एक लाइन ऐसे सीधी। ये क्या हो गया आपका? वन। क्या हो गया? वन। फिर लंबी सीधी सी लाइन, नीचे छोटी सी एक लाइन और ऊपर एक छोटा सा टेल। ये क्या हो गया? वन। अगेन सीधी सी लाइन, नीचे छोटा सा लाइन और ये वन। इस तरह से आपको चार बॉक्स में वन बनाना है और इसी के नीचे नीचे सारी कॉपीज में आपको लिखनी भी है। ये आपका क्या हो गया? वन। पर ऐसे नहीं लिखोगे, डॉट दे लोगे। पहले हर एक घर के सामने आप ऐसे डॉट दे लोगे, इससे आपका सीधी सीधी लिखावट होगी और देखने में भी खूबसूरत लगेगी। ठीक है, नेक्स्ट अब हम लोग हिंदी की कॉपी निकालेंगे और उसमें हम लोग क लिखना स्टार्ट करेंगे। हिंदी की कॉपी, ये लाइन देख रहे हो मैम के पास जो कॉपी है, इसको कौन सी कॉपी बोलते हैं? हिंदी। आप भी अपनी हिंदी की कॉपी निकालोगे और हम लोग आज क लिखना स्टार्ट करेंगे। कैसे लिखोगे? पहले ऊपर सीधी सी लाइन दे लोगे इस तरह से, जैसे मैम ने दिया। फिर सीधी सी लाइन यहाँ से लाओगे, नीचे तक टच करोगे और यहाँ से एक गोल कर दोगे और इसकी एक पूंछ निकाल दोगे। ये क्या हो गया? क। फिर सीधी सी लाइन को ऊपर से नीचे तक लाओगे और यहाँ पे गोल बना दोगे और ये छोटा सा टेल निकाल दोगे। ये हो गया क। फिर सीधी सी लाइन और ऐसे गोल बनाओगे और इधर से एक पूंछ निकाल दोगे। ये हो गया क। क से क्या होता है बच्चों? कबूतर। क से कबूतर। अगेन फिर आप एक सीधी सीधी लाइन ऐसे करोगे और इसके ऊपर फिर से आप लिखोगे, नीचे तक लाओगे और गोल बनाओगे, इसका पूंछ निकाल दोगे। ये हो गया आपका क। क्या हो गया बच्चा? क। इस तरह से सब अपना लिखोगे। फिर आप घर में सीधे से इसका जो जितने पेजेस बचे हैं, ये आप लोग का होमवर्क हो गया। आप इसको सीधी सी लाइन कर लोगे, आपको नहीं आता होगा, घर में अपने मम्मी पापा या दीदी को बोलोगे, वो ऐस इस तरह से कर देंगे और इसके ऊपर आपको लिखना होगा। इस तरह से पूरा कॉपी को आपको कंप्लीट करना है। ये आपका होमवर्क हो गया। Thank you.